Hey guys welcome back to our channel last video में हमने ए लेटर के सारे फोबिया से डील किया था। तो अब चलते हैं बी सी और डी की तरफ़। सो, बी से हमारा पहला वर्ड है bacteriophobia which means fear of bacteria ठीक है इसके नाम से ये पता चल रहा है कि ये बैक्टीरिया से डर को बता रहा है। बैक्टीरिया एक हार्मफुल चीज़ है जो हमारे बॉडी में जाते ही बहुत सारे डिज़ीज़ को पैदा करता है ठीक है? तो इसीलिए इसके डर को बैक्टीरियोफोबिया कहते हैं। Next word is bibliophobia which means fear of books biblion एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है बुक्स बिब्लियोफोबिक पर्सन्स को बुक से बहुत ज़्यादा डर लगता है, उनके ख्याल से भी डर लगने लगता है, इसलिए वो बुक्स में भी नहीं पढ़ना पसंद करते होंगे। Next word is bathmophobia which means fear of stairs और स्टीप स्लोप्स ऐसे लोगों को स्टेयर्स पे चढ़ने, उतरने से डर लगेगा और ऐसे जो स्टीप स्लोप्स आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ऐसे जो ढलान है, इस तरीके के जगह पे जाने से भी डर लगेगा क्योंकि उनके मन में डर होगा कि कहीं हम गिर ना जाएँ या फिर हमें चोट ना लग जाए, ठीक है? Next word is batrachophobia which means fear of amphibians batracho एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्रॉग ठीक है? अब एम्फीबियंस से बहुत एम्फीबियंस कैटेगरी में तो बहुत सारे ऑर्गेनिज्म आते हैं, जैसे कि आप लोग फिगर में देख रहे हैं तो इनके टेक्सचर और इनके लुक वाइज किसी किसी को डर हो सकता है, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं batrachophobia next word is belonephobia which means fear of needles and pins beloneum का मतलब होता है एक नीडल फ़िश ठीक है? एक तरीके का फ़िश होता है जिसका नाम नीडल फ़िश है, वहाँ से ये वर्ड आया है बेलेनो ठीक है? तो नुकीले पॉइंटेड चीज़ से भी किसी को डर हो सकता है, उस वैसे पर्सन को बेलोनी फोबिक पर्सन बोलेंगे। Next word is botanophobia which means fear of plants ठीक है? अब प्लांट से कोई कैसे डर सकता है? ये तो बहुत ही अजीब सी बात है हम जैसे नॉर्मल पर्सन्स के लिए, लेकिन जिन लोगों को उसका फियर होता है, उनका लाइफ बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, ठीक है? इनके कॉजेज़ बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि किसी को किसी प्लांट या फ्लावर से एलर्जी हो सकता है, कोई प्लांट्स पॉइजनस भी होते हैं, इस वजह से डर लगता होगा, ठीक है, और भी बहुत सारे कंडीशंस हैं। तो ये हो गया botanophobia. Next word is cacophobia which means fear of ugliness. Caco means होता है बैड। अब किसी को अपने सुंदरता से बहुत प्यार होता है, लेकिन जो लोग थोड़े कम सुंदर होते हैं, जो वो अपने आप को अगली मानने लगते हैं, ठीक है, तो वैसे लोगों को अपने खराब दिखने से डर लगता है, तो उसको बोलते हैं cacophobia. Next word is catoptrophobia which means fear of mirrors, ठीक है। कैटाप्ट्रो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है मिरर, ठीक है।
ये मे बी इसका कॉजेज ये हो सकता है कि कोई सुपरस्टिशंस यानी अंधविश्वास के कारण किसी को डर लगता है मिरर के सामने जाने से, या किसी का खुद का खुद के सामने ख़राब इमेज होता है, ठीक है, इस वजह से मिरर के सामने जाने से उन लोगों को डर लगता है। ऐसे लोगों को कैट्रो कैटोपट्रोफोबिक बोलेंगे। Next word is chromophobia which means fear of colours. Chromo का मतलब तो सभी जानते हैं कलर होता है, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कलर से किसी को कैसे डर लग सकता है, तो ऐसी कोई चीज़ होती है जिसके जो एक हमारा कोई बुरी याद होती है, जिससे कोई कलर, अ, जुड़ा हुआ हो, ठीक है, उस चीज़ से रिलेटेड हो, तो उस वजह से कलर से डर हो सकता है। तो ऐसे लोगों को क्रोमोफोबिक बोलते हैं। ये थोड़ा सा रेयर है लेकिन फिर भी ये होता है। Next word is cynophobia which means fear of dogs. ये तो बहुत ही कॉमन वर्ड है, कॉमन फोबिया है, क्योंकि डॉग से तो बहुत लोगों को डर लगता है, ठीक है, कहीं वो काट ना लें, तो ये होता है cynophobia. Next word is dendrophobia which means fear of trees, ठीक है, डेंड्रो का मतलब ट्रीज है यहाँ पे, तो उसके मतलब ट्रीज से इसलिए डर लगता है लोगों को क्योंकि जब कोई ट्री बहुत पुराना या फिर बूढ़ा जैसे बड़ा हो जाता है तो उसके गिरने का डर होता है, ठीक है। तो कुछ लोगों को उसके गिरने का डर होता है ताकि वो कहीं गिर के हमारे, अगर हमारे घर के आसपास हैं तो गिर के हमारे घर पे ना गिर जाए, ये सब चीज़ के कारण ये डेंड्रोफोबिया होता है। Next word is dentophobia which means fear of dentist. Dentist से डर लगने को डेंटोफोबिया कहते हैं। इसका कॉजेज़ ये हो सकते हैं कि हमारा कोई पास्ट एक्सपीरियंस है जो डेंटिस्ट के साथ ख़राब रहा है, इसके वजह से डेंटोफोबिया होता होगा। Next word is domatophobia which means fear of houses. ये भी एक बहुत रेयर फोबिया है लेकिन होता है, ठीक है। डेंटोफोबिया में भी डोमेटोफोबिया इसलिए होता होगा क्योंकि बहुत लोग सुनते हैं कि अपने ही घर में उन लोगों को मार दिया गया, उस, उस घर में रहने वाले लोगों को, या फिर उनके घर में चोरी हो जाना, तो ये सब बहुत रेयर है लेकिन फिर भी किसी किसी के माइंड पे इफेक्ट कर जाता है। दैट्स वाई डोमेटोफोबिया हो जाता है उन लोगों को, ठीक है। Next word is distychiphobia which means fear of accidents, ठीक है। ये तो कॉमन ही है डिस्टाइकीफोबिया, क्योंकि हमारे पास्ट एक्सपीरियंस रहते हैं एक्सीडेंट्स के, या फिर किसी का हमने देख लिया होता है एक्सीडेंट हुआ हुआ तो फिर इसलिए इससे डर लगता है, ठीक है। I hope आप लोगों को सारे वर्ड के मतलब समझ में आए होंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में आगे के वर्ड्स के बारे में बताया जाएगा। Thank you.